तीन दिन से लापता महिला की लाश नाले में मिली है तीन दिनों से लापता महिला की लाश नाले में मिली मृतक महिला इंदरगड नगर परिशद के वार्ड नमबर 7 में किराई के मकान में रहती थी मृतक महिला का पती राज मिस्री का कारे करता था मृतक महिला डबराजुला गॉलियर की रहने वाली बताई जा रही है इंदरगड में काम के सिलसिले में किराय के मकान में रहते थे नगर परिशद इंदरगड के सेवडा रोड पड़ पेट्रोल पंप के सामने स्थित नाले में एक महिला की लाश मिली महिला की शिलाक्त हो गई है महिला तीन दिन से लापता थी जिसकी गुमशुदगी आज सुबर पुलिस थाने में महिला की पती ने दर्ज कराई थी शाम को महिला की लाश नाले में पड़ी हुई मिरी पुलिस ने मर्ग कायम कर विवेचना में ले लिया है मिलतक की डैड बॉडी को पोस्ट मॉटम के लिए अस्पताल भीच दिया गया है महिला की लाश कभी महिला की लाश तकरीबन तीन दिन पुरानी बताई जा रही है जिससे बद्बू आने लगी थी महिला की शिनाक्त पूजा पत्नी शाम संदर चाटव निवासी इंदरगर की रूप में हुई है पुलिस थाने में आप सुबह ही महिला की पत्ती शाम संदर ने गुमशुद की दर्ज कराई थी कि उसकी पत्नी दो तीन दिन से लापता है उसने सबी जगर तलाश कर लिया है वो कहीं भी नहीं मिली है पुलिस को सुचना मिली कि पैट्रोल पंप के सामने नाले में किसी महिला की लाश पड़ी हुई है जब पुलिस मौके पर पहुची तो महिला की शिनाक्त पूजा पत्नी शाम संदर चाटफ के रूप में हुई जो तीन दिन से लापता थी पुलिस ने मर्ग कायम कर लिया है महिला की मौत कैसे हुई यह पोस्ट मौटम रिपॉर्ट आने के बाद ही पता चल सकेगा